इस वीडियो में हम parallel और सीरीज सर्किट और ब्रेड बोर्डिंग के बारे में सीखते हैं। तो मैं tinkercad.com website पर हूँ और मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ। मैं यहाँ जाके सर्किट्स सेलेक्ट करके यहाँ कह रहा हूँ क्रिएट न्यू सर्किट। तो हम सबसे पहले एक यहाँ पर एक ब्रेड बोर्ड लेकर आते हैं। तो मैं यहाँ पे तीन किस्म के ब्रेड बोर्ड हैं, मैं ये स्मॉल ब्रेड बोर्ड जो है ये लेके आ रहा हूँ। तो ब्रेड बोर्डिंग क्या होती है कि ये जो ब्रेड बोर्ड है इसमें अगर मैं यहाँ पर अपना माउस लेके जाता हूँ तो आप देख रहे हो कि ये जो एक ग्रीन पूरी लाइन दिख रही है, तो ये क्या डिनोट कर रही है कि ये जितने होल्स हैं ये पीछे आपस में एक मेटल स्ट्रिप से कनेक्टेड हैं। और इसी तरीके से ये जो, तो ये नेगेटिव रेल है और इसी तरीके से जो पॉजिटिव रेल है ये भी आपस में ये सारे होल्स कनेक्टेड हैं। और लाइकवाइज दूसरी तरफ भी पॉजिटिव रेल ये आपस में कनेक्टेड है और नेगेटिव रेल ये आपस में कनेक्टेड है। यानी कि अगर हम कोई भी वायर यहाँ से यहाँ से ऐसे जोड़ते हैं, अगर मैं यहाँ से एक वायर लाकर यहाँ जोड़ता हूँ और एक यहाँ से ला के जोड़ता हूँ, तो ये जो वायर्स हैं ये सब इस कॉमन नेगेटिव रेल से जुड़े हुए हैं। तो इंस्टेड कि मैं वायर्स जो थे वो ट्विस्ट करता, जो हम जब घर पे सर्किट्स बनाते हैं तो हम वायर्स को ट्विस्ट करके जोड़ते हैं, ये एक ज़्यादा अच्छा तरीका है ब्रेडबोर्ड लगा के उनको जोड़ने का। एंड लाइकवाइज जो यहाँ पर ये जो ये जो ए बी सी डी लिखा हुआ है और ये वन टू थ्री फोर लिखा हुआ है, तो ये जो स्ट्रिप्स हैं ये अगर मैं यहाँ पे माउस ओवर करता हूँ ये आपस में इस तरीके से कनेक्टेड हैं। यानी कि अगर कोई भी कंपोनेंट हम यहाँ जोड़ते हैं तो उसके बाद अगर हम वायर इनमें से कहीं पर भी वो आपस में पीछे से वो कनेक्टेड है। अब इस ब्रेड बोर्ड में हम कुछ कंपोनेंट्स जोड़ेंगे तब आपको ये रेल्स की बात और ये कैसे कनेक्टेड है ये ज़्यादा समझ में आएगी। तो किसी भी सर्किट को बनाने के लिए सबसे पहले हमारे को पावर का सोर्स चाहिए। तो मैं यहाँ पर 1.5 वोल्ट की एक मैं बैटरी लेकर आ रहा हूँ और मैं आर बटन दबा के इसको रोटेट करके इसकी डायरेक्शन ठीक कर रहा हूँ। अब यहाँ पर मैं जो इसका पॉजिटिव टर्मिनल है वहाँ से एक वायर लेकर जो हमारा ब्रेड बोर्ड है उसके पॉजिटिव रेल में किसी भी एक होल में उसको कनेक्ट कर रहा हूँ। और लाइकवाइज मैं बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से एक वायर लेकर उसको इसी तरीके से हम नॉर्मली कन्वेंशनली हम क्या करते हैं कि हम आ, ये ब्रेडबोर्ड की रेल्स को आपस में कनेक्ट कर देते हैं ताकि हमारे को ब्रेडबोर्ड के दोनों साइड पर नेगेटिव और पॉजिटिव हमें दोनों वोल्टेज मिले यहाँ पर। तो मैं यहाँ से ब्लैक के किसी होल में जाके वायर खींचकर जो दूसरी साइड की रेल है उसके ब्लैक रेल से उसको कनेक्ट कर रहा हूँ और लाइकवाइज मैं दूसरी तरफ रेड रेल से रेड रेल में कनेक्ट कर रहा हूँ और नंबर टू बटन दबा के इसका कलर चेंज कर रहा हूँ। तो अब जो ये हमारा ब्रेड बोर्ड है ये प्रॉपरली कनेक्टेड है हमारी पावर सप्लाई से। अब इसमें हम कुछ कंपोनेंट्स को जोड़ते हैं। तो मैं यहाँ वापस कंपोनेंट्स में सर्च करके एक एलईडी लेकर आ रहा हूँ और अब मैं एलईडी को जब यहाँ जोड़ता हूँ तो अब एलईडी की ये जो रेल है ये पूरी कैथोड से कनेक्टेड है, एलईडी के कैथोड से कनेक्टेड है। यानी ये जो हमारी रेल है जो जे फोर्टीन की जो हमारी है वो J fourteen, I fourteen, H fourteen, G fourteen, F fourteen ये सब आपस में कनेक्टेड है। एंड लाइकवाइज जो एलईडी का पॉजिटिव टर्मिनल है, एनोड टर्मिनल है, वो हमारी इस रेल से कनेक्टेड है। फिर हम एलईडी जब हम लगाते हैं तो जनरली अच्छी प्रैक्टिस रहती है कि हम एक रजिस्टर उसमें लगा दें, क्योंकि अदरवाइज़ एलईडी में अगर हम करंट जो है वो ज़्यादा देंगे तो उस एलईडी की लाइफ काफ़ी लिमिटेड हो जाती है। तो मैं एक रजिस्टर ला के उसको मैं नेगेटिव रेल से और जो एलईडी का नेगेटिव टर्मिनल है उससे जोड़ रहा हूँ। तो ब्रेड बोर्डिंग का ये फ़ायदा है कि ये connection rather than wires twist करने के हमने इनको एलिगेंटली जोड़ दिया है। इस रजिस्टर की वैल्यू जो है वो इस वक्त वन किलो ओम है, तो मैं इस रजिस्टर की वैल्यू को कम कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे let's say one hundred and eighty ohms कर रहा हूँ और फिर मैं जो मेरी एलईडी का पॉजिटिव एनोड से जो ब्रेडबोर्ड की रेल कनेक्टेड थी मैं उसको पॉजिटिव रेल से कनेक्ट कर रहा हूँ। तो अब हमारा जो सर्किट है ये कंप्लीट हो गया है और अगर अब मैं स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ तो ये हमारी एलईडी जो है ये जल रही है, पर ये बहुत डिम जल रही है क्योंकि यहाँ जो हमारी वोल्टेज सप्लाई है वो बहुत कम है। तो मैं यहाँ वोल्टेज को सिलेक्ट करके यहाँ पे काउंट ऑफ बैटरीज को बढ़ा रहा हूँ। मैं यहाँ कह रहा हूँ तीन बैटरी यहाँ पे कर दो, यानी कि 1.5 वोल्ट की हमारे पास तीन बैटरीज हैं, यहाँ 4.5 वोल्ट का इस वक्त हमारे पास यहाँ पे जो इस ब्रेडबोर्ड में हम वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं वो 4.5 वोल्ट्स है। तो अब अगर मैं सिमुलेशन रन करता हूँ तो मेरी एलईडी जो है वो नाइस एंड ब्राइट ग्लो कर रही है। अब थोड़ा और इसको समझने के लिए हम एक और एलईडी लेकर आते हैं और हम उसको लेट्स से यहाँ ब्रेडबोर्ड में जोड़ रहे हैं और फिर मैं एक और रजिस्टर लेकर आ रहा हूँ और उस रजिस्टर को मैं नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ रहा हूँ, नेगेटिव रेल और नेगेटिव टर्मिनल एलईडी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ रहा हूँ।
और जो पॉजिटिव टर्मिनल है उसको मैं फिर से पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ रहा हूँ और मैं स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ तो मेरी एलईडी दोनों जल गई हैं। ये जो है वो कम ब्राइट जल रही है क्योंकि यहाँ पर जो हमने रेजिस्टर लगाया है वो उसकी वैल्यू काफ़ी हाई है, तो मैं उसको फिर से कम कर देता हूँ। मैं one kilo ohm, one kilo ohm यानी थाउजेंड ओम्स के बदले इसको वन हंड्रेड एंड एट्टी ओम्स कर रहा हूँ। और अब मैं स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ तो मेरी दोनों एलईडीज़ जो हैं वो नाइस एंड ब्राइट ग्लो कर रही हैं। इसके अलावा आप एलईडी को सिलेक्ट करके उनका कलर भी बदल सकते हो। तो मैंने फॉर एग्जांपल यहाँ रेड एंड ग्रीन कर दिया है, तो अब हमारी जो एलईडी है वो रेड एंड ग्रीन चल रही है। तो अभी ये जो हमने सर्किट बनाया है ये एक पैरेलल सर्किट है। इसमें अगर कोई एक कंपोनेंट फेल भी कर जाता है तब भी दूसरा कंपोनेंट चलता रहेगा। तो अगर मैं यहाँ जाके इसको एक वायर को डिस्कनेक्ट करके फिर सिमुलेशन चलाता हूँ तब भी मेरी दूसरी एलईडी चलती रहेगी, क्योंकि ये जो दोनों कंपोनेंट हैं ये इंडिविजुअली पावर सप्लाई से कनेक्टेड हैं। अब अगर मैं दो एलईडी और लेके आता हूँ और मैं उनको दूसरी साइड पे जोड़ रहा हूँ, ब्रेडबोर्ड की दूसरी साइड पे जोड़ रहा हूँ, सच दैट मैं अब कनेक्शन ऐसा बना रहा हूँ कि जो मेरा, मेरी पहली एलईडी है उसका पॉजिटिव टर्मिनल जो है मैं उस पॉजिटिव टर्मिनल को पॉजिटिव रेल से जोड़ रहा हूँ। फिर जो नेगेटिव टर्मिनल है, कैथोड जो है मेरी पहली एलईडी का, उसको मैं आ, दूसरी एलईडी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ रहा हूँ। और फिर मैं एक रजिस्टर लेकर आ रहा हूँ और दूसरी एलईडी के नेगेटिव टर्मिनल से मैं नेगेटिव रेल में उसको जोड़ रहा हूँ और इस रजिस्टर की वैल्यू मैं फिर वही 180 ओम्स के करीब कर रहा हूँ। और हम चाहें तो इस एलईडी के हम कलर्स बदल सकते हैं just for the fun of it. तो मैं इनको येलो और मे बी वाइट कर रहा हूँ। और अब मैं अगर सिमुलेशन चलाता हूँ तो हमारी जो एलईडीज़ हैं वो चल रही हैं, पर अभी उस क्या है कि जो हमारा ये पैरेलल सर्किट था वो everything else remaining the same, हमारी पावर सप्लाई सेम है, आ, हमारी रेजिस्टेंस की जो वैल्यू है वो सेम है, पर हमारे पैरेलल सर्किट में जो हमारी एलईडीज़ हैं वो ज़्यादा ब्राइटर ग्लो कर रही हैं, वेयर एज जो हमारा सीरीज़ का सर्किट है उसमें वो कम ब्राइट ग्लो कर रही हैं। और ये सीरीज़ के सर्किट में क्या है कि अगर एक भी कंपोनेंट ख़राब हो जाता है, अगर मान लो ये इस कंपोनेंट में ये जो वायर था ये टूट जाता है, तब अगर हम चलाते हैं तो दोनों कंपोनेंट काम करना बंद हो जाते हैं। तो सीरीज़ और parallel में ये बेसिक एक जो मेन डिफरेंस है वो ये है कि parallel सर्किट में अगर कोई एक कंपोनेंट ख़राब भी हो जाता है तब भी बाकी कंपोनेंट चलते रहते हैं, वेयर series सर्किट में अगर एक भी कंपोनेंट ख़राब होता है तो जो पूरे सर्किट में बाकी जितनी चीज़ें हैं वो भी काम करना बंद कर देती हैं। इसीलिए जो घर की वायरिंग है वो parallel सर्किट पर बनती है, सीरीज़ पर नहीं बनती है। तो ये जो सीरीज़ और parallel सर्किट है इनको और थोड़ा समझने के लिए, थोड़ा गहराई से समझने के लिए कि यहाँ एग्जैक्टली करंट और वोल्टेज और रेजिस्टेंस आपस में कैसे रिलेटेड हैं, ये समझने के लिए फिर मैं PhET, जो मैंने आपको एक पहले वीडियो में भी समझाई थी कि PhET एक बहुत बढ़िया वेबसाइट है जहाँ बहुत सारी साइंस और मैथ्स की सिमुलेशंस हैं जो कि आपको गहराई से चीज़ें समझने के लिए, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के लिए बहुत काम आती हैं। तो मैं इन सिमुलेशंस में जाके एक डीसी कंस्ट्रक्शन लैब की जो सिमुलेशन है वो मैं यहाँ पर प्ले कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं क्विकली दो सर्किट्स बना रहा हूँ, यही रेप्लिकेट करने के लिए कि parallel और सीरीज़ के सर्किट। तो ये जो दो सर्किट्स हैं इस इनमें जो हमारी पावर सप्लाई है वो यहाँ भी नौ नौ वोल्ट है और यहाँ भी नौ वोल्ट है और इसमें हमारे जो बल्ब्स लगे हुए हैं जो कि एक रजिस्टर की तरह होते हैं वो सारे बल्ब जो हैं वो टेन ओम्स के हैं। पर आप देख रहे हो कि इसमें एवरीथिंग रिमेनिंग द सेम, जो इंटेंसिटी है बल्ब ग्लो करने की वो इस सर्किट में कम है और इस सर्किट में ज़्यादा है, क्योंकि ये जो सर्किट है ये सीरीज़ का सर्किट है और ये जो सर्किट है ये parallel सर्किट है। यहाँ पे हमारे जो हमारे दोनों कंपोनेंट्स हैं वो दोनों इंडिविजुअली हमारे पावर सोर्स से कनेक्टेड हैं। तो ये जो हमारा series सर्किट है ये सेम एज ये सीरीज़ का सर्किट ये वाला है और जो हमारा ये parallel सर्किट है ये सेम एज यहाँ ये जो हमने parallel सर्किट बनाया था ब्रेडबोर्ड पर सेम एज दैट है। तो अब यहाँ हम अगर समझना चाहते हैं कि क्या हो रहा है इन दो सर्किट्स में, तो हम इनके लिए हम सबसे पहले एक वोल्ट मीटर लेकर आते हैं और इस वोल्ट मीटर पे हम नाप रहे हैं कि पहले जैसे मैंने कहा कि अगर मैं पावर सप्लाई की वोल्टेज नाप रहा हूँ तो जो पोटेंशियल डिफरेंस हमने एक पहले वीडियो में समझा था कि voltage is basically potential difference between two points, तो पोटेंशियल डिफरेंस या जो वोल्टेज है वो 9 वोल्ट है। पर जब हम इस वोल्टेज को अक्रॉस जो जितने हमारे सर्किट में रेजिस्टेंस लगे हैं, इस केस में जो बल्ब है वो एक रेजिस्टर की तरह ही है, यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि वोल्टेज अक्रॉस जो हमारा कंपोनेंट है वो ड्रॉप हो जा रही है, वो 9 वोल्ट की जो हमारी पावर सप्लाई थी उसकी केवल 4.5 वोल्ट्स इस कंपोनेंट को मिल रहा है और दूसरे कंपोनेंट को भी सेम 4.5 वोल्ट्स मिल रहा है। वेयर एज हमारी पावर सप्लाई जो दूसरे सर्किट में है वो भी उसकी वोल्टेज 9 वोल्ट ही है, पर जब हम इसको, इस वोल्टेज को अक्रॉस कंपोनेंट नापते हैं तो हम देख रहे हैं कि वो जो वोल्टेज है वो ड्रॉप नहीं हो रही है, वो सेम 9 वोल्ट्स रह रही है। तो ये ही कारण है कि ये जो सीरीज़ में सर्किट है ये कम ब्राइट ग्लो कर रहा है, क्योंकि सीरीज़ में जब कंपोनेंट्स या रेजिस्टर्स जो लगे होते हैं उनके अक्रॉस जो वोल्टेज है वो डिवाइड हो जाती है। वेयर एज parallel सर्किट में जो हमारा वोल्टेज है वो ड्रॉप नहीं होती है, वो सारे कंपोनेंट्स को इक्वल वही वोल्टेज सप्लाई हो रही होती है। फिर यहाँ पर करंट नापना चाहूँ तो मैं करंट नापने के लिए ये एमीटर लेके आया हूँ और एमीटर से अगर मैं ये करंट नापता हूँ तो ये सोर्स के पास मेरे सीरीज़ के सर्किट में ये दिखा रहा है कि करंट जो है वो 0.45 एम्पियर्स है और ये करंट मैं कहीं पर भी सर्किट पे लेके जाऊँगा सीरीज़ के सर्किट में तो वो सेम रहेगा, 0.45 ही रहेगा। वेयर एज जो हमारा parallel सर्किट है उसमें हमारे जो जो कर, जो करंट है वो 1.8 एम्पियर्स है सोर्स के पास, पर जब मैं इसको कंपोनेंट्स की ब्रांच में लेके जा रहा हूँ तब ये जो करंट है वो जो है वो डिवाइड हो जा रहा है। तो आई होप आपको ये बात समझ में आ रही है कि सीरीज़ के सर्किट में जो करंट है वो पूरे सर्किट में सेम रहता है, पर जो वोल्टेज है वो हमारी अक्रॉस द कंपोनेंट्स ड्रॉप हो जाती है। वेयर एज parallel सर्किट में एग्जैक्टली उल्टा है कि जो हमारा करंट है वो जो parallel सर्किट की ब्रांचेज हैं उनमें ड्रॉप हो जाता है और जब वापस आता है करंट तो फिर वापस 1.8 एम्पियर्स हो गया है। तो 1.8 एम्पियर्स करंट यहाँ से शुरू हुआ था हमारे पावर सोर्स से, पर पहली ब्रांच में वो फिर हाफ हो गया। हाफ इसलिए हुआ क्योंकि ये जो दोनों हमारे कंपोनेंट्स हैं या जो दोनों रजिस्टर्स हैं इनकी वैल्यू सेम है, 10 ओम्स के हैं ये दोनों, अ, और यहाँ पर भी ये सेम 0.9 एम्पियर्स हो गया। अ, जब ये वापस सोर्स पे जा रहा था तो ये वापस 1.8 एम्पियर्स हो गया। तो अभी क्या था कि ये सारे जितने रेजिस्टेंस यानी जो बल्ब लगे हुए थे ये सेम ओम्स के थे। तो अगर मैं एक को थोड़ा चेंज कर देता हूँ, इंस्टेड ऑफ 10 ओम्स इस, इसकी रेजिस्टेंस बढ़ा के 30 ओम्स कर देता हूँ, तब हम क्या देखते हैं कि 30 ओम्स वाला ऑफकोर्स ज़्यादा ब्राइटर ग्लो कर रहा है, बट अब अगर मैं वोल्टेज नाप रहा हूँ तो मेरी सोर्स पे सीरीज़ के सर्किट में सोर्स पे वोल्टेज 9 वोल्ट थी, पर अक्रॉस द कंपोनेंट जो कम हमारे रेजिस्टेंस का कंपोनेंट था वहाँ पे वोल्टेज जो थी अक्रॉस वो 2.25 वोल्ट थी और दूसरे वाले में वो 6.75 हो गई। तो जो वोल्टेज है वो रेजिस्टेंस पे डिपेंड इस तरीके से करती है। वेराज अगर मैं parallel सर्किट में एक रेजिस्टेंस की वैल्यू बढ़ा के फिर वही थर्टी कर देता हूँ और फिर हम नापते हैं तो हमारी जो वोल्टेज है, जो सोर्स पे 9 वोल्ट है, वो अक्रॉस द फ़र्स्ट कंपोनेंट भी 9 वोल्ट है और अक्रॉस द सेकेंड कंपोनेंट भी वो 9 वोल्ट ही रहती है। पर जो करंट है, जो सोर्स पे 1.2 एम्पियर्स था, वो अब यहाँ पे 0.9 एम्पियर्स है और दूसरे वाले में जहाँ रेजिस्टेंस हायर है, वहाँ वो 0.3 एम्पियर्स है। तो ये जो करंट वोल्टेज और रेजिस्टेंस की रिलेशनशिप है, ये ओम्स लॉ डिफाइन करती है। ओम्स लॉ के बारे में हम अगले वीडियो में ज़्यादा गहराई से समझेंगे। अभी केवल हम इतना ही बात कर रहे हैं कि हमारे पास दो किस्म के सर्किट्स होते हैं, parallel और सीरीज़। सीरीज़ के सर्किट में अगर कोई एक कंपोनेंट जो है वो ख़राब हो जाता है, तो अगर एक कंपोनेंट ख़राब हो जाता है तो पूरा सर्किट चलना बंद हो जाता है। वेराज parallel के सर्किट में अगर एक कंपोनेंट ख़राब भी हो जाता है तो दूसरा कंपोनेंट जो है वो चलता रहता है। तो आई होप आपको parallel सीरीज़ और ब्रेड बोर्डिंग के बारे में इस वीडियो से जानकारी मिली।